हिंदी कक्सा बारा वाक्य विचार भाग दो जिसके पहले बाग के अंदर हम आठ बागय की बारे में माहिती ले रहे थे उसमें एक बागय विदी बागय की चर्चा कर रहे थे अब दूसरा है निशेत बागय जिसके अंदर आदे सात्मक बाद की जाती है जैसे जवहारलाल बागर अदालत में उपस्तित हो तुम आज ही वहां चले जाओ हारिस को ये काम करना पड़ेगा भाग जाओ सिधे घर चले जाओ तुरंत पत्र लिखना जिसमें सबी जग आदे साता है इंट्रोगेटिव सेंटेश प्रश्न वाचक वाक्य इस प्रकार के वाक्य में किसी वेक्ती द्वारा दूसरे वेक्ती से कुछ प्रश्न किये जाते हैं जैसे इसका आर्थ बतलाए तुम गर कब जाओगे तुमारी माताजी का क्या नाम है तुम कब सोते हो हरीश को आखिर क्या हो गया तुम कॉलेज क्यूं ने गए तुम अभी तक क्यूं सो रहे हो मैं क्या कर सकता हूँ तुमें क्या रो गए अंदर कौन है तुमारे पिता जी क्या करते हैं क्या आज विद्याले में आवकास आए आवकास मदद छुटी है जिसमें प्रशना आते हो उस सब को प्रशन वाच चक वाक्य कहते हैं विश्मयादी बोदक वाक्या एक्सलमेंटरी सेंटर्स जिस वाक्य में कुछ आश्चर्य, सोक, हर्ष, आदिके भाववेक्त हो जैसे आहां कैसा सुहाना मौसम है वाह वाह, क्या लाच अब चीज़ है अरे, तुम कब आ गए साबास, तुमने खुब अंक प्राप्त किया हाई, यह क्या हुआ अरे, तुम अहसा पर हो गए राम राम, बहुत अनुर्थ हो गया अहां, क्या सुहावना मौसम है ऐसा नहीं हो सकता नहीं जिस वाक्य में विश्मय आते हो हैरत, आस्चर्य, उसे विश्मय अधी बोदक कहते है संदेवाज, संदेवाग, संदेवाग, संदेश, इंडिकेटेटिंग डाउट, जिस वाक्य में संभावना, संका, संदेव, आदी अर्थों का बोधो जैसे संभावत वो आज आए, साया आज सर्दी पड़े, सायद किता जी लोट आए, सायद आज वर्षा हो, वभी अभी पहुँचा होगा या नहीं सायद आज हो आए, वो पढ़ता होगा, लेकिन मुझे क्या पता, रेल दुरगटना में अपना तो कोई नहीं फसा, सायद ये सोना सुद्ध हो, हो सकता है कर पंडित मैथली उनसे मिले हो, उसने बुलाया हो, जिस वाक्य में संदेव, वेक्त किया जाता है, उसे इच्छा वाचक, इलेटिव सेंदेश, जिस वाक्य में सुब कामना, सहानू बूती, समर्थन, इच्छा अधी सुचितो, जैसे मैं इसे डॉक्टर बनाऊंगा, बगवान आपको चीरायू करे, चीरायू लंभी उमर का, आप प्रस्ण रहे, प्रभू आपकी कामना पूरी करे, मैं भी वही जा चाऊंगा, तुम यह होते हो, तो क्या अच्छा होता, निलम को मैं संतुष्ट करूंगा, बगवान भला करे, दूदो नहो पूतो फलो, संकेत वाचक वाग्य, कर्णिशनल सेंटेंस, इस परकार के वाग्य में सर्थ जा संकेत के बाव नीहित रहती हैं, जैसे, वर्षा होती, तुम्हें बाजरा बोता है, तुम खाओ, तुम्हें संत्रे लाओ, यदि नौकरी मिल जाती, तो विवा हो जाता है, यदि श्रम करते, तो पेट बर लेते हैं, यदि पढ़ते, तो पास हो जाते हैं, यदि तुम आजाओ, तो मैं चल सकूंगा, लोटरी खुल जाती, तो मज़ा आजाता है, यदि वो रूट गया, तो गजब हो जाएगा, मैं मुंबई गया, तो तुमारी लिए सारी ले आऊंगा, यदि तुम कहो, तो जाओं, सर्थ या संकेत के बाव होते हूं, ऐसे संकेत वाक्य कहते हैं, वाक्य बेद एवं विशलेशन, टाइप अप सेंटेंस अप अप अनालिसिस, वाक्य बेद, रचना की द्रश्टी से वाक्य के तीन परकार हैं, सादारण वसरल वाक्य, दो मिश्रव वाक्य, तीन साइंत वाक्य, सादारण वसरल वाक्य, जिस वाक्य में एक ही क्रिया, एवं एक ही करता होता हो, उसे सादारण वसरल वाक्य के दे, इसमें एक ही उद्धे सर एवं एक ही विदय होता है, जैसे राम गर गया वो पुस्तक पढ़ता है वो फल खाता है रमेश फल खाता है मैं दूर पीता हूं मैं खाता हूं तुम हंसते हो तुम घर जाते हो मैं कल जाओंगा इनमें करता उदेश्य तदक्रिया विदह रहती है एक ही उदे से एक ही विदह सादरान सरल वाक्य कहते है मिस्रित वाक्य complex sentence जिस वाक्य में कोई अन्य उप वाक्य अत्व अंग वाक्य मिला हो उसे मिस्र वाक्य कहते है जैसे मैं जानता हूं को अभी आया है जब से उसे मिला तुम वाँ थे ही नहीं इनमें मैं जानता हूं मैंने उसे मारा सादरान वाक्या तथा कि वो अभी आया है तथा तुम वाँ थे नहीं अंक वाक्या इस परकार दोनों की योग से बना ये वाक्य मिस्र वाक्य कहलाता है दोस्तों ये था उसका दूसरा बाग उसके बाद हम वाक्य विचार में इसके तिसरे बाग की चर्चा करेंगे झाल